नियमित तौर पर किसान धरनों पर पहुंचकर वहां इंतजामों को देखने के क्रम में सांसद दीपेंद्र हुड्डा भी आज सोमवार को सोनीपत दिल्ली स्थित 25 किलोमीटर लंबे सिंघू बॉर्डर धरने पर पहुंच गए। उन्होंने वहां बुनियादी सुविधाओं का निरीक्षण भी किया। बता दें कि इस दौरान सोनीपत विधायक सुरेंद्र पंवार और नगर निगम के नवनिर्वाचित मेयर निखिल मदान भी साथ थे। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने सोनीपत नगर निगम के मेयर निखिल मदान को धरना स्थल पर बुनियादी सुविधाओं जैसे पानी, शौचालय, साफ सफाई, फॉगिंग आदि की पूर्ति के निर्देश दिए और नगर निगम सोनीपत को जिम्मेदारी सौंपी। इससे पहले उन्होंने इस संबंध में सोनीपत विधायक सुरेंद्र पंवार और मेयर निखिल मदान के साथ बैठक भी की। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि किसान आंदोलन अब जन आंदोलन का रूप धारण कर चुका है। हर व्यक्ति की जुबान पर एक ही बात है कि जिन कानूनों से किसान नाराज हैं, उन्हें किसानों के हित के नाम पर जबरदस्ती उन पर क्यों थोपा जा रहा है। सरकार किसानों की मांगों को स्वीकार करने के लिए इज्जत बेइज्जती का सवाल ना बनाए। उन्होंने कहा कि सरकार किसानों से टकराने की नीति बनाने की बजाय समाधान करे और कल यानी 19 जनवरी को होने वाली बैठक में किसानों की मांगों को स्वीकार करे। किसानों की मांग स्वीकार करना किसानों के हित में ही नहीं बल्कि देश हित में भी है। उन्होंने ये भी कहा कि अन्नदाता की नाराजगी राष्ट्रहित में नहीं है। उन्होंने कहा कि किसान का बेटा होने के नाते और बतौर जनप्रतिनिधि पिछले चौवन दिनों से चल रहे किसान आंदोलन में सेवा करना उनका पहला कर्तव्य है। उन्होंने ये भी कहा कि आज देश का बच्चा बच्चा किसानों की मांगों का समर्थन कर रहा है, क्योंकि उनकी सारी मांगे जायज हैं। सांसद दीपेंद्र ने कहा कि लंबी लंबी मीटिंग के बाद भी नतीजा जीरो है। सरकार के उपेक्षापूर्ण रवैये की वजह से ही आंदोलन में बड़ी संख्या में किसानों की जान जा रही है। किसानों की मौतों के लिए सरकार पूरी तरह से जिम्मेदार है। ऐसा लगता है कि सत्ता के घमंड में ये सरकार संवेदनहीन हो गई है। उसने किसानियत और इंसानियत दोनों से नाता तोड़ लिया है। सरकार ने आर्थिक सहयोग व नौकरी देना तो दूर की बात, शहीद किसानों के परिवारों के प्रति सहानुभूति के दो शब्द भी नहीं कहे। उन्होंने हरियाणा विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के निर्देश पर किसान संघर्ष में अपनी जान कुर्बान करने वाले हरियाणा के प्रत्येक किसान के परिवार को कांग्रेस विधायक दल द्वारा दो दो लाख रुपए की आर्थिक मदद देने का धन्यवाद किया और कहा कि आगे भी हर संभव मदद की जाएगी। इस दौरान विधायक सुरेंद्र पवार, विधायक इंदुराज नरवाल, सोनीपत मेयर निखिल मदान, हरियाणा यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष सचिन कुंडू, अर्जुन दहिया, सुरेंद्र दहिया, मनोज रिढाऊ, सुरेंद्र छिकारा, पवन बंसल, सुनील कटारिया, कमल हसीजा, मनोहर कुमार, राजीव सीकरी, ललित पवार, रणदीप दहिया, जसपाल खेवड़ा, दिनेश हुड्डा, सियाराम अंतिल, रवि दहिया सहित अनेकों स्थानीय लोग मौजूद रहे। पंचकुला से संवाददाता खुशबू नैब की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.